बिस्मिल्ला है रख्मान रहीम अस्सलाम वालेकुम वैलकम टू मैं चैनल वीविर्स अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती हैं तो नीचे दिये गए सब्सक्राइबर बेटन पे क्लिक कीजे और साथ ही बेल आइकन पे प्रेस कीजे ताकि फ्यूचर में आने वाली मेरी वी सके हैं वीविर्स आज जो मैं रेमेडिया आपके साथ शेयर करने जा रही हूं वह होमेड हेयर और आज कर आपको पता ही है कि कितने जादा हेयर फॉल का इश्यू हो चुका है गिरे हेयर दो मुहाबाल डेंडर बहुत जादा ये प्रॉब्लम जो है कॉमन हो चुकी है तो इसी को मैंने मद्दे नजर लगते हुए मैंने होममेड ड्रैमेडी बनाई है हेयर ओल की तो आईए विविर्स इसके लिए जो चीज़ हमें चाहिए हैं पहले हम वो नो डाउन कर लेते हैं मैंने एक अदद प्याज ली है मीडियम साइज और एक चोटा सा तुकड़ा अद अद्पियास करेजर अगर्एक ऑप हफ़ते में दो दफ़ा लगाएंगे तो आपके बाल मझगूत और गने हो जाएंगे इसके इसमें अद्रग यूस की है अद्रग आपके बालों को बूस्स करता है और बालो को स्ट्रेड बनाता है और हेर लॉस से बचाता है इसके इलावा हमने इसमें ली है मेती दाना टू टेबल स्पून मेती दाना आपके स्प्लेट एंड्स को खतम करता है डैमेज हेर को ठीक करता है डैंडरफ को खतम करता है और बालो को शाइनी लुक देता है साथ ही हमने लिए है दो टेबिल स्पून कलोंजी कलोंजी आपके बालों में गंश पन को खतम करती है इसके लावा बालों की नशनोमा करती है और बालों को जड़ों से मजबूत बनाती है साथ ही हमने इसमें लिए है नारियल का तेल नादील का तेल आपके बालों को डेमिज से बचाता है शायन लाता है बालों को और बालों को मजबूत करता है मेरे पास 300 ml बॉटल थी तो मैंने 300 ml यूज़ किया आपके उपर डेपेंड करता है कि आप कितना यूज़ करना चाहेंगे अगर आप जादा और ले रहे हैं तो इन चीजों की क्वाइटिटी बढ़ा दीजेगा तो आईए वीवर्ज हम अपनी रेमेडिय स्टार्ट करते हैं पतीली को मैंने हीट अप कर लिया था इसके अंदर जो सबसे पहले हमसी डालेंगे वह अद्रक और प्यास का पानी है अद इसके अखे लिया पर का ड inclusive आरश आखे हुएब दर्शोंका यह म् क्यास्यगान आप स्रॉशं करिए Lefty जूर देखिए इसमेयन चुरू हो घाइए का में इसको राध की छोड़ देना है रहे हमें इसको ने मॉर्णिंग राप और हमने इसके देखेँ दाने हुएकि यह व कि लुक है हमने और बनाकर एक दिन के लिए चो दिया था ताके तमान चीजिए और में अच्छे से मिक्स हो जाए तो आई हम इसको चांदते हैं और चाना इस तरह से है कि इसको हम साथ साथ जो है वो प्रेस करते रहेंगे ताके जो ऑईल मेती दाना में आप्जर्ब हुआ है वो ऑईल में मिक्स हो जाए तो वीवर्स यहां पर हमने अपना ऑईल जो है वो चांद लिया है अब हमने इसको यह देख लिए आप इसकी लुक मैंने एक बाउन में इसको चाना है इसके बाद हम इसको बॉटल में कनवर्ट करेंगे वीवर्स यहां पर हमने अपना ऑईल क बौटल में कनवर्ट कर लिया है आप इसकी लुक देख सकते हैं यह इसकी फाइनल लुक है इसको यूज आप इस तरह से करना है कि हफते में दो से तीन दफ़ आपने इसको लगाना है बालों की जड़ों में हलके हाज से मसाज करना है तो यह आपके बालों में जाकर आउंगी जब तक लिए मुझे अजाज़ दीजे मेरे चैनल सब्सक्राइब करने ना भूलेगा तो मुझे दौाओं में याद रखिएगा अपना बहुत ख्याल रखिएगा अलाहाफेज